Welcome friends, इस वीडियो में हम सीखेंगे एक website हम कैसे बिल्ड कर सकते हैं स्क्रैच से। step by step आपको बताया जाएगा। तो हम सारे स्टेप्स को एक बार यहाँ पे नोटपैड के जरिए एक बार इनको फॉलो करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप तो ऑब्वियसली होता है आपको डोमेन और होस्टिंग परचेज करना होता है। ऐसी कई कंपनीज है जैसे गोडैडी हो गया, ब्लू होस्ट हो गया, होस्ट गेटर हो गया, बिग रॉक हो गया, तो वहां से आपको सबसे पहले डोमेन और होस्टिंग परचेज करना होता है। डोमेन नेम मतलब जैसे website का नाम जो भी डॉट कॉम डॉट इन होता है, और भी कई सारे ऐसे होते हैं। इसके अलावा होस्टिंग जो है इसका मतलब स्पेस। अगर आप अपनी website बिल्ड कर रहे हैं उस पर आप कंटेंट डालते हैं तो उसके लिए स्टोरेज या कह सकते हैं स्पेस की जरूरत होती है। ज़्यादातर आप शेयर्ड होस्टिंग से शुरू कर सकते हैं। तो ये तो आपका पहला स्टेप है, ये आपको परचेज करना होगा। उसके बाद सेकंड स्टेप कह सकते हैं, जब आपने होस्टिंग परचेज कर ली है तो आपको एक चीज का एक्सेस मिलता है जिसको कहते हैं Cpanel. या तो इसके क्रेडेंशियल्स या कह सकते हैं पासवर्ड वगैरह आपको मेल कर दिए जाएंगे उस कंपनी के थ्रू, या फिर वो जो कंपनी है उसका जो अकाउंट है वहां से आप Cpanel विजिट कर सकते हैं। इस वीडियो में हम जो यूज कर रहे हैं वो है ब्लू होस्ट। तो ब्लू होस्ट में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन आ रहा है एडवांस्ड। तो जब हम एडवांस्ड पे क्लिक करते हैं तो हम Cpanel, ये दिख रहा है ना आपको, ये Cpanel है, Cpanel पे हम जा सकते हैं। अब Cpanel होता क्या है, ये एक हिसाब से होता है कंट्रोल पैनल। तो यहाँ पे आपको अगर website बनानी है तो यहाँ पे जो भी आप सॉफ्टवेयर वगैरह इंस्टॉल करते हैं जिस पे आप website बना रहे हैं वो आप Cpanel के थ्रू करते हैं। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब जो थर्ड स्टेप है, हमें Cpanel पे जाके हमें क्या इंस्टॉल करना है, WordPress. अब WordPress क्या है, हम जो website बिल्ड करने वाले हैं हम WordPress पे करने वाले हैं। WordPress एक सीएमएस प्लेटफॉर्म है। सीएमएस का मतलब कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम, जिसपे हम आसानी से बिना किसी कोडिंग के हम website बिल्ड कर सकते हैं। तो ये क्या है, एक सीएमएस एप्लीकेशन है, सॉफ्टवेयर है। तो अब हम एक बार जाते हैं Cpanel पे। और हाँ, एक चीज जो मैं यहाँ पे जिक्र करना चाहूंगा, आप हमेशा देखिए ऐप इंस्टॉलर या डायरेक्ट आप WordPress भी सर्च कर सकते हैं। ये Cpanel पे जाके जो आपको सर्च करना होता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं या तो डायरेक्ट हम WordPress पे जा सकते हैं या फिर यहाँ पे आपको दिख रहा है ऐप इंस्टॉलर, क्योंकि WordPress एक एप्लीकेशन, एक सॉफ्टवेयर है जिसको हम इंस्टॉल कर रहे हैं। कहाँ पे कर रहे हैं, Cpanel पे कर रहे हैं। तो एक बार हम इस पे जाते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग-अलग एप्लीकेशंस आ रही है, जैसे पहले पे WordPress ही आ रहा है, फिर जूमला, देन यहाँ पे पीएचपी। तो हम इसको सीधा इंस्टॉल करते हैं। अब आप इंस्टॉल किस पे कर रहे हो, कौन से डोमेन पे कर रहे हो, तो अभी के लिए जैसे हो गया एक वॉइस ओवर प्रीमियम क्लब, ये इस पे हम इस डोमेन पे एज एन एग्जांपल यूज करेंगे। और एच टी टी पी एस, हाँ ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आपको आपकी होस्टिंग के साथ एस एस एल सर्टिफिकेट भी मिल रहा है, जैसे लिखा हुआ था ना सिक्योर्ड, तो आप एच टी टी पी एस के साथ करेंगे। तो यहाँ पे मेरी जो website है उसमें मुझे होस्टिंग के जरिए एस एस एल सर्टिफिकेट मिल रहा है, ये आपको चेक करना होगा। तो यहाँ पे एच टी टी पी एस और फिर डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, ये हमने चूज किया यहाँ पे। उसके बाद अच्छा, ये जो है ये आपके यूजर नेम और पासवर्ड, मतलब ये WordPress के क्रेडेंशियल्स है, कहाँ पे यूज होते हैं ये हमको आपको थोड़ी देर बाद बताएंगे। एक बार हम इसको पहले डिफाइन कर लेते हैं, जैसे इसको ऐड में नहीं रहने देते हैं। और पासवर्ड जो है पासवर्ड हमने यहाँ पे डिफाइन कर दिया, यूज़र नेम अभी यही है। इसके बाद यहाँ पे आ रहा है और कुछ हमें इसमें कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम सीधा इसको करते हैं इंस्टॉल। ये अभी यहाँ पे थीम्स के ऑप्शन आ रहे हैं, ये हम अभी नहीं करने वाले हैं, बाद में करेंगे जब हम WordPress पे एक बार जाएंगे। इसको हम इंस्टॉल करते हैं एक बार। अब आप देख सकते हैं ये WordPress जो है इंस्टॉल हो रहा है। जब तक इंस्टॉल होता है मैं एक बार आपको एक तरीका बता देता हूँ कि जब हम WordPress पे जाते हैं अपनी website, मतलब अपनी website बिल्ड करने के लिए, तो उसका एड्रेस क्या होता है, जाते कैसे हैं। अगर आप डायरेक्ट जाना चाहते हैं तो डब्ल्यू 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 डॉट जो भी आपका डोमेन, जो भी आपकी website है, डोमेन नेम, ये ऑब्वियसली अंडरस्टूड है, डोमेन नेम मतलब आपकी website का नाम, डॉट कॉम, उसके बाद डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन। जब आप ये डालते हैं तो उसके बाद आपसे दो चीज़ें पूछी जाएंगी, यूजर नेम और पासवर्ड। ये वो वाले यूजर नेम और पासवर्ड हैं जो अभी हमने डिफाइन करे हैं। Website जैसे इस केस में voice over premium club dot com slash W P hyphen admin, ठीक है। उसके बाद जो भी यूजर नेम पासवर्ड इसमें पूछा जाएगा। तो ये हो चुका है इंस्टॉल। अब हम एक काम करते हैं, एक बार मैं यहाँ से लॉग आउट ही कर लेता हूँ। जैसा मैंने आपको बताया था डब्ल्यू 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 डॉट आपकी website का नाम वॉइस ओवर, उसके बाद डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है यूजर नेम और ईमेल एड्रेस, या फिर इसमें आ रहा है पासवर्ड। हमने ईमेल एड्रेस डिफाइन नहीं किया था तब, आप अपना कोई जीमेल का एड्रेस डाल सकते हैं, उसको हमने भी चेंज नहीं किया था उसमें, तो आप वो अगर डालेंगे तो उसके जरिए भी आप एक्सेस कर सकते हैं। मतलब WordPress से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशंस होंगी वो वहां पे आएगी। तो अभी हम अपना इसमें एडमिन जो भी डालते हैं, हमने इसमें एडमिन रखा था, अब आप चेंज भी कर सकते हैं, ये तो सिर्फ हम एक्सप्लेनेशन के लिए भी कर रहे हैं। और पासवर्ड डालना होगा आपको। तो आप देख सकते हैं हम अपने WordPress के डैशबोर्ड पे आ गए हैं, ठीक है, WordPress के डैशबोर्ड पे आ गए और जो हमारी website है वो आप देख सकते हैं ये लाइव है इस तरह से, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा, आप ये WordPress का जो है पूरा पैनल है ये हमेशा लगभग इसके ऑप्शन सेम ही रहते हैं। WordPress के अलग-अलग अपडेट्स आते रहते हैं, वर्जन्स आते रहते हैं। तो हम अब सीधा क्या करते हैं, ये डिस्कस करने से पहले एक छोटी मोटी चीज़ें, जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है पेजेस और पोस्ट, उसके अलावा प्लगइन्स वगैरह, ये आपको भी हम थोड़ा आगे जाएंगे आपको समझ में आ जाएगा। एक बार मैं अपनी website ओपन करता हूँ। जैसे ये मेरी website ये भी WordPress पे बनी हुई है, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है ना अबाउट मी, सर्विसेज, ये जो आपको दिख रहा है ये सारे पेजेस होते हैं। ये पेज है, ये पेज है, ये पेज है। और पोस्ट का मतलब हो गया जो यहाँ पे आपको दिख रहा है, इसका मतलब हो गया आर्टिकल्स, जो ब्लॉग्स वगैरह हम डालते हैं अपनी website पे। तो अब हम सीधा क्या करते हैं, इसमें हम सीधा थीम इंस्टॉल करते हैं।
अब थीम क्या होता है? थीम का मतलब हो गया टेम्पलेट, मतलब जैसे डिजाइन हो गया। थीम जो होती है एक तो हो सकती है फ्री, जो हमें यहीं पे अवेलेबल होगी। इसके अलावा पेड थीम्स जो हम कहीं से खरीद सकते हैं, जैसे एक मार्केट प्लेस है थीम फॉरेस्ट डॉट नेट, मैंने अपनी थीम यहीं से परचेज की थी, यहाँ से आप थीम्स को परचेज कर सकते हैं। और उसके अलावा आप कस्टमाइज्ड, मतलब आप एक डेवलपर के जरिए, डेवलपर अगर आपके कोई टच में है उससे आप एक बनवा भी सकते हैं टेम्पलेट। एक बार हम यहाँ पे जाते हैं दोबारा WordPress पे। अब यहाँ पे आपको अपीयरेंस में ऑप्शन होगा, दिख रहा होगा आपको अपीयरेंस, उसमें आपको दिख रहा है यहाँ पे थीम्स, थीम्स पे गए एक बार तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे काफ़ी थीम्स जो हैं वो डली हुई है। हमें सबसे पहले थीम को इंस्टॉल करना होता है और फिर एक्टिवेट करना होता है। जिस ऑप्शन पे कस्टमाइज का ऑप्शन आ रहा है, मतलब ये वाली थीम पे हमारी website अभी लाइव है, जैसे यहाँ पे आ रहा है 2021। बाकी की थीम्स है, अब जैसे यहाँ पे आ रहा है ना एक्टिवेट, अगर मैं इसको एक्टिवेट करूंगा तो इस वाली थीम पे मेरी website लाइव हो जाएगी। अभी जो थीम्स हमारे काम की नहीं है। अब एक और चीज़, थीम को जब हम इंस्टॉल करते हैं वो कुछ स्पेस ऑक्यूपाई करता है, तो जो थीम हमारे लिए अभी काम की नहीं, क्योंकि स्पेस ऑक्यूपाई हो रही है हमारी जो भी होस्टिंग है, तो इसको हमने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे आप देख सकते हैं डिलीट, इसको हमने डिलीट कर दिया यहाँ से, ये डिलीट कर दिया। तो आपको ये क्लियर हो गया यहाँ से, जो थीम्स हमारे काम की नहीं है इसको हम अभी डिलीट कर देते हैं। अब जो है हम कुछ यहाँ पे थीम सर्च करते हैं, इसको मैं डिलीट नहीं कर रहा क्योंकि अभी ऑब्वियसली हमें एक थीम पे तो लाइव रखना ही पड़ेगा website को। अब जैसे यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहा है आपको ये याद रखना होगा WordPress dot O R G themes, यहाँ पे प्रीमियम थीम्स आ रहे हैं बट अभी हम प्रीमियम थीम यूज नहीं कर रहे, हम इसको फ्री थीम में बिल्ड कर रहे हैं। एक बार इस पे जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो अलग अलग ऑप्शन आ रहे हैं, Astra, W P, then Popular F X, तो यहाँ पे बहुत ऑप्शंस आ रहे हैं, देख सकते हैं आप सारा ये जो है टेम्पलेट्स बने बनाए हैं जो भी। तो हमें काम करते हैं, हम इसको इंस्टॉल करते हैं। ये दिख रहा है ना आपको नीवी थीम, इसको इंस्टॉल करते हैं एक बार। इंस्टॉल किया हमने। ये थीम में स्पेसिफिकली एक और मैं अभी आपको फीचर बताऊंगा, एक बार हम इसको एक्टिवेट कर देते हैं। तो ये थीम जो है वो अभी एक बार हम इसको यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो आप देख सकते हैं इसका ये टेम्पलेट चेंज हो गया, प्लेन टेम्पलेट आ गया बिल्कुल। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे अब कस्टमाइज का ऑप्शन आ रहा है और ये जो थीम है इसको भी हम अभी डिलीट कर देते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आ रहा है नीवी ऑप्शंस, नीवी थीम डाली हमने, इस पर एक बार हम क्लिक करते हैं। अलग अलग थीम्स की अलग अलग फंक्शनैलिटी होती है, तो ये एक अच्छी थीम है और ईजी टू यूज़ है, तो इसी पे आप बिल्ड करिए website. और भी देख सकते हैं, और भी थीम्स एक्सप्लोर कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ आप देख सकते हैं starter sites free versus pro, यहाँ पे एक चीज़ आ रही है प्लगइन्स। अब प्लगइन्स और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एक और आ रहा है स्टार्टर साइट्स। अब ये देख सकते हैं ना यहाँ पे install and activate in order to be able to import any starter sites. अब एक चीज़ है जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा, थीम में जो आजकल कंसेप्ट आता है वो है डेमो इंपोर्ट का। मतलब ऐसे काफ़ी डेमो इंपोर्ट के साथ कंटेंट के साथ टेम्पलेट्स बने होते हैं, तो अगर आप डेमो इंपोर्ट करते हैं तो ये पूरा जो है इसका जो भी कंटेंट वगैरह इंपोर्ट कर देगा, आपको सिर्फ अपने हिसाब से बाद में कस्टमाइज करना होगा। इसके अलावा मैं आपको एक कंसेप्ट जो बताना चाहता हूं, प्लगइन्स।
प्लगइन्स का मतलब एक हिसाब से हो गई ऐप्स। जैसे प्लगइन्स का मतलब एक हिसाब से हो गया फंक्शनल फीचर। जैसा आप अपने फ़ोन पे कोई ना कोई ऐप इंस्टॉल करते हैं तो आपके फ़ोन के अंदर वो फीचर आ जाता है। जैसे अगर आपने अपने फ़ोन पे ऊबर इंस्टॉल की तो आप उसके ज़रिए, अपने फ़ोन के ज़रिए आप कैब्स वगैरह बुक कर सकते हैं। आपने जोमेटो, स्विगी इंस्टॉल किया तो उसके ज़रिए आपने फ़ोन के ज़रिए आप खाना ऑर्डर कर सकते हैं। तो पहले आपके फ़ोन में वो फंक्शनैलिटी नहीं थी, आपने कुछ इंस्टॉल किया वो फंक्शनैलिटी आ गई। यही कंसेप्ट है प्लगइन्स का, एक एक्स्ट्रा फंक्शनैलिटी ऐड कर देता है ये। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम जाते हैं इंस्टॉल एंड एक्टिवेट। अब इसके लिए सबसे बड़े ऑप्शन है जो हम इसमें से ऑप्शन चूज करने वाले वो है एलिमेंटर। एलिमेंटर एक पेज बिल्डर है, प्लगइन है और आराम से आप एक website बिल्ड कर सकते हैं। तो हम ये वाले ऑप्शन पे जाते हैं और इसमें से हमें जो टेम्पलेट पसंद आया, यहाँ आ रहा है वेब एजेंसी, फिर ओरिजिनल, फिर शॉप। तो ये आपके बिजनेस के हिसाब से, आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, जो भी आप फिटनेस हो गया, ब्लॉगर, ट्रैवल एजेंसी, यहाँ पे एक आ रहा है फ्रीलांसर। तो सपोज करो मैं एक फ्रीलांसर टाइप की एक website बनाना चाहता हूँ, एक बार मैं इसको प्रीव्यू करता हूँ तो आप देख सकते हैं ना यहाँ पे home, about me, portfolio, blog, ये सब पूरा टेम्पलेट मेरे पास आ जाएगा, इंपोर्ट हो जाएगा एक हिसाब से। तो ये हो सकता है। एक बार हम पीछे जाते हैं दोबारा, दोबारा एक बार जाते हैं हम स्टार्टर साइट्स पे। तो जो इसमें से हमें टेम्पलेट अच्छा लगा वो हम यूज़ कर सकते हैं बाद में। लॉयर्स, परफ्यूम शॉप, देख रहे हो ना, काफ़ी ऐसे ऑप्शंस आ रहे हैं हमारे पास। तो हम इस अभी इसमें से कोई भी एक टेम्पलेट जो है इंस्टॉल करेंगे। हम एक काम करते हैं, ये एक ओरिजिनल इसका है वेब एजेंसी, यहाँ पे एक दिखा रहा है ओरिजिनल, एक बार ये भी हम चेक कर लेते हैं। यार आवर फोकस, फिर यहाँ पे आवर टीम, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ना पूरा ये ये पूरा इंपोर्ट हो जाएगा एक ही क्लिक के अंदर। तो यहाँ पे contact us, testimonial, pricing, about us. तो अगर हम इसको करना चाहते हैं, एक बार पीछे जाते हैं, एक बार हम हम एलिमेंटर वाले ऑप्शन पे इसको हम करते हैं इंपोर्ट। तो यहाँ पे import original as a complete site, तो ये यहाँ पे आ रहा है इंपोर्ट एंटायर साइट। ये है कुछ प्लगइन्स इसके साथ ही ये इंस्टॉल हो जाएंगे। तो हमने यहाँ पे कर दिया इंपोर्ट एंटायर साइट। तो सबसे पहले आप देख रहे हो ये प्लगइन्स इंस्टॉल हो रहे हैं इस पे, अपने आप ही सब हो जाएगा इस पे। फिर धीरे धीरे उसमें होगा इंपोर्टिंग कंटेंट, फिर इंपोर्टिंग कस्टमाइजर, फिर जो भी इसके विजेट्स वगैरह, मतलब जो भी राइट साइड में साइड बार वगैरह होते हैं, फुटर पे होते हैं, वो सब सब एक साथ इंस्टॉल हो जाएगा इस पर। कंटेंट इसका इंपोर्ट हो गया। अब लास्ट स्टेप बचा है। अब हम एक बार यहाँ पे व्यू website करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये पूरा का पूरा जो ये देख रहे हैं ना, पूरा ये इम्पोर्ट हो गया। यहाँ पे ऐसे सेक्शंस के इसके हिसाब से आ रहा है। अगर हम इस पेज को एडिट करना चाहते हैं, हम फ्रंट पेज पे अभी, इसको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है, आपको दिख रहा है एडिट, बट आपको करना होगा एडिट विथ एलिमेंटर, क्योंकि एलिमेंटर पूरा उसी से, ये एक पेज बिल्डर है, अब करता क्या एलिमेंटर आपको भी पता लग जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं आप, इस पे अगर मुझे चेंज करना हो, ये वी डिज़ाइन थिंग्स यहाँ पे आ रहा है ना लिखा हुआ, इसको आप चेंज कर सकते हैं। इसका स्टाइल क्या है, जो भी इसका कलर वगैरह है वो आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे इस बटन पे आ गए सर्विसेज लिखा हुआ है यहाँ पे, ये न्यू नीवी इन डिटेल, और उसके बाद ये जैसे फोटो का आप चेंज करना चाहते हैं, ये आप आपको सिर्फ यहाँ पे रिप्लेस करना है इसको, या चूज इमेज करके इसको हटा के कुछ और लगा सकते हो आप। तो देख रहे हो यहाँ पे प्राइसिंग टेबल लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है स्टार्टर, यहाँ पे आप देख सकते हो। इसको अगर आप चेंज करना चाहते हो तो यहाँ अच्छा इसके नीचे लिखा हुआ है प्राइस टैग, फिर फीचर्स, ये देख रहे हो यहाँ पे एट थाउजेंड यहाँ लिखा हुआ है ये सारा, ट्वेंटी फाइल्स पर डे। इसको आप चेंज करोगे चेंज हो जाएगा यहाँ से, ये देख रहे हो ना, ईजी है बहुत। अब इसकी अगर सपोज यहाँ पे जाते हैं और मेन इसका स्टाइल है, ये बैकग्राउंड इमेज आप देख रहे हो ना, ये वाली इमेज है, इसको आप चेंज करना है तो ये अपने हिसाब से आप चेंज कर सकते हो। बहुत ईजी है एलिमेंटर के जरिए। अच्छा, आप कुछ अपना अलग से ऐड करना चाहते हो इस पर, तो यहाँ पे आ रहा है ना ये, सपोज मैं कोई वीडियो यहाँ पे डालना चाहता हूँ, ये वीडियो ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पे ले आए, देख रहे हो यहाँ पे एक वीडियो आ गई। और वीडियो कौन सी चाहिए यहाँ पे, तो आप इसको अपने हिसाब से जो भी है लिंक के हिसाब से चेंज कर सकते हो। इसको मैं भी डिलीट कर देता हूँ। अब जैसे यहाँ पे प्लस किया, मुझे तीन, आप अपनी कोई डेमो के तौर पे वीडियो दिखाना चाहते हो, उसमें वीडियो रखना चाहते हो, तो दोबारा इस पे गए हम, एक एक करके हमने ड्रैग एंड ड्रॉप किया। यहाँ पे ये जब ये ब्लू हो जाएगा, यहाँ पे डाल दिया आपने, ये एक वीडियो आ गई। उसके बाद दोबारा गए, दोबारा ड्रैग करके यहाँ डाल दिया आपने, एक और वीडियो आ गई। फिर दोबारा गए, यहाँ पे दोबारा एक और वीडियो आ गई। कौन सी वीडियो है ये, ये आप यहाँ पे इसका लिंक डाल सकते हैं। आपका कोई पोर्टफोलियो हो, अब जैसे मैंने अपनी website पे, ये एक तो एक पेड थीम है, तो मैंने अपने जैसे मैं एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट हूँ, तो मैंने यहाँ पे अपने जो भी प्रोजेक्ट्स वगैरह इस तरह से शो किए हुए हैं, तो ये आप देख सकते हो इस पर। अभी अगर मुझे नहीं चाहिए इसको मैं दोबारा डिलीट कर सकता हूँ। जैसा आपने देखा पेज बिल्डर है, कुछ भी आप डाल सकते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप करके। अब इस पर एक बार हम गए, यहाँ पे थोड़ा नीचे जाते हैं एक बार, अब जैसे यहाँ पे हम गए, अब यहाँ पे जैसे स्टाइल दिख रहा है आपको, तो यहाँ पे बैकग्राउंड टाइप, ओवरले, आप देख रहे हो ना, अलग अलग ऑप्शन आ रहे हैं इस पर। तो ये अलग अलग जैसे देख रहे हैं, ये सेगमेंट्स बने हुए हैं इसके। यहाँ पे गए, ये आप देखिए ना, मैंने यहाँ पे कलर चेंज कर दिया इसका। स्टाइल पे जाके जैसे यहाँ पे आ रहे हैं हम दोबारा, फोकस पे जाते हैं, इस पे भी गए स्टाइल पे। अब इसका कलर मुझे चेंज करना है, इसका मैंने कुछ और कर दिया, तो ये देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया। तो कलर चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट चेंज कर सकते हैं। इस पे जाते हैं, इसको अच्छा यहाँ का ही है ये, हाँ वैसे वेब इस पे गए हम, यहाँ पे वेब डिज़ाइन लिखा हुआ है, इसको चेंज किया। ऊपर आइकन है, ये आइकन है, इसको हम चेंज कर सकते हैं। इसमें तो एक ये वन पेज टेम्पलेट ही है, आप चाहें तो मल्टीपल पेजेस वाला टेम्पलेट भी इंपोर्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से हम एक website बिल्ड कर सकते हैं डेमो इंपोर्ट के साथ। एक बार हम दोबारा गए, जैसे जैसे हमें इस तरह का कुछ चाहिए ट्रैवल एजेंसी का, इसको भी हम यहाँ पे देख रहे हैं ना, आपको इम्पोर्ट। अब एक बार हम व्यू साइट करते हैं तो आप देख सकते हैं ना, ये नया इसका टेम्पलेट आ गया। इसको भी क्या हमें करना है, एडिट विथ एलिमेंटर। इसका हम अलग से ये जैसे यहाँ लिंक्स बने हैं, कॉन्टैक्ट पे जाते हैं तो ये वन पेज वाले हैं सारे टेम्पलेट्स इसके अभी। तो इस तरह से हम website बिल्ड कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको यूजफुल रहेगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.